कभी आपने किसी rocket को उड़ते वे דेखा है जब rocket उपर जाता है या कोई भी satellite उपर जाता है तो वो उपर जाते वक्त हर थोड़ी दूरी तय करने के बाद नीचे के एक हिस्से को छोड़ देता है उस एक हिस्से को छोड़ने से उसको फिर से thrust मिलता है वो फिर और उपर जाता है, वो फिर से नीचे के एक हिस्से को छोड़ देता है, धीरे धीरे नीचे के हिस्सों को छोड़ते छोड़ते जाके वो और्बिट में स्थापित होता है, ठीक उसी तरीके से हमको भी उपर जाने के लिए बहुत सारी चीजों को छोड़ना पड़ता लोग सोसते बहुत सारी चीजों को सीखना पड़ता है, मैं बोलता हूँ सीखने के पहले बहुत सारी चीजों को छोड़ना पड़ता है, सबसे बड़ी चीज, जो आपको छोड़नी होगी, वो है लोड लेना, किसी ने मुझ को ये कह दिया, तो मैंने लोड ले लिया, किसी न मेरे को response नहीं दिया तो मैंने load ले लिया किसी ने मेरे विचार का सम्मान नहीं किया तो मैंने load ले लिया कोई मेरे विरोध में दो लाइन बोल गया मैं load ले लिया बड़ा होने के लिए आपका हलका होना बहुत जरूरी है हलका होने के लिए सबसे बड़ी कला जो हर इंसान को सिखनी चीए वो एक कला है नजर अंदाज करने की कला लोड लेने वाला आदमी लोडर वो कभी बड़ा नहीं होता बड़ा कौन होता है जो लोगों को नजर जर्ण अंदाज करते हैं बड़ा वो हता है कि किसी ने कोई उससे रॉंग व्यभार कर दिया तो वह उससे बोले ठीक है यार इसको जो सही लगा इसने किया बड़ा वो होता है जो किसी ने कभी कुछ उल्टी सीधी बात कह दी तो रात को सोने के पहले हो कह दे आज जितने भी लोगों ने मेरा दिल दुखाया है मैंने जिसका भी दिल दुखाया उन सब को मैं माप करता हूं बड़ा वो होगा जो सारे धागों से सारी स्ट्रिंग से आजाद होगा वो कभी बड़ा नहीं होगा जो सुबह एक घटना घटी और रात को नींद में वो बिस्तर पे लेट कर अपनी सीलिंग को देखता है इस आदमी ने मेरे साथ ऐसा क्यों किया इसनी मेरे को ऐसा क्यों कह दिया तो मैं आपसे एक बात कहना चाहता हूं यदि बड़ा होना चाहते हैं तो पहले खुद को हलका किजिए भारी आदमी कभी बड़ा नहीं होता एक विमान में भी भाकती जब बहुत लोडेड ना हो ठीक उसी तरीके से आप तभी बढ़ सकते हैं तभी बढ़े हो सकते हैं जब आप लोड ना लें और उसके लिए एक सबसे बड़ी कला जो दुनिया के महान से महान व्यक्ति में होती है वो कला है चीजों को नजर अंदाज करने की कला ची मुश्किल है कि दुनिया में आदमी अच्छे अनुभाओ को याद नि रखता है लेकिन बुरे अनुभाओ को याद रखता है एक कामेडियन ने कहाँ उसका मैं चुटकुला एक बार सुनाओं गा तो आप हसोगे, सब ने कहा हाँ उसने कहा मैं दूसरी बार सुनाओंगा तो बोले थोड़ा कम हसेंगे लेकिन फिर भी हसेंगे उसने कहा मैं तीसरी बार सुनाओंगा तो बोले अब नहीं हसेंगे मैं चौथी बार सुनाओंगा तो बोले अब गुस्सा करेंगे पाचवी बार सुनाओंगा तो बले मारने दवड़ेंगे तो एक चुटकुला आपको एक बार हसाता है और अगली हर बार उससे हसी कम होते आती और गुस्सा आते आता है लेकिन एक कड़वा अनुभव आपके साथ 10 साल पहले भी हुआ तो उसको आप आज भी याद करते हो तो कड़वा हट से भर उठते हो ऐसा क्यों कड़वा अनुभव की लाइफ इतनी जादा और अच्छे अनुभव की लाइफ इतना कम क्यों यदि हमको बढ़ा बनना है तो हमको कड़वे अनुभावों को नजरन्दाज करने की कला सिखनी पड़ेगी और अच्छे अनुभावों को मेमोरी में फीट करने की अधा सिखनी पड़ेगी यदि इतने से चोटी सी बात आप याद रहेएं तो दुनिया में कोई ताकत आपकी तरक्की को नहीं रोख सकती शुक्रिया धन्यवाद